हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ICAR UG 2022 की जितनी भी डिटेल प्रोसेस आगे की होने वाली है, वो सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। जो भी इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि हम बात करें ICAR UG का आंसर की कब तक जारी होगा, फाइनल आंसर की कब जारी होगा, आगे की प्रोसेसिंग जैसे कि हम बात करें रिजल्ट किस बेसिस पे आपका दिया जाएगा, जो अलग अलग शिफ्ट में आपका 13, 14, 15 को जो पेपर हुआ है वो किस प्रक्रिया के द्वारा आपका जो है रिजल्ट जारी किया जाएगा, आंसर की के साथ आपका जो है जो भी आपका ओएमआर है, जो आपने आंसर दिया है वो आपको कैसे पता लगेगा और किस तरह से आप जो है आंसर चैलेंज करोगे, सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए आज की सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। माई सेल्फ राजेश कुमार और doctor Rajendra Prasad central agriculture student. तो आपको अच्छे से ICAR UG 2022 में हेल्प मिलेगी, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वहीं हम आगे की प्रोसेस को भी डिटेल इन्फॉर्मेशन या किसी स्टूडेंट को डाउट होगा तो वो भी हम हमारे टेलीग्राम पे आप ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ आपकी क्लियर कर दी जाएगी। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आंसर की आपका कब तक जारी होगा। आंसर की के साथ आपका जो है ओएमआर, ठीक है, जो आपने आंसर दिए हैं, जो क्वेश्चंस एनटी ने दिए थे उसके साथ आंसर सारे आपका डिस्प्ले हो जाएगा। उसके बाद आप आंसर चैलेंज कर सकते हो। जो भी मान लीजिए कि किसी एनटी ने कोई आंसर गलत दिया तो आप उसे चैलेंज कर सकते हो, ठीक है। ये कब जारी होगा, कब आपका उसका डेट आएगा, उसके बाद में आपका रैंक है, सो ठीक है, उसके बाद आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा जो कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया पे होगा, ठीक है। लास्ट ईयर की हम बात करें, उससे लास्ट ईयर आपका जो है रैंक के साथ आपके मार्क्स है वो डिसाइड किए जाते थे, दिए जाते थे, लेकिन अभी लास्ट ईयर से आपका परसेंटाइल फॉर्म में जो है आपका रिजल्ट जारी किया जाता है, ठीक है। तो वो प्रक्रिया नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया होती है जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में हम बात करेंगे आपका रिजल्ट जारी होने के बाद फिर से आपका रैंक रैंक का कार्ड जारी होगा। रैंक कार्ड की बेसिस पे ही आपको ICAR UG 2022 में सीट है, ICAR एग्रीकल्चर की अनदर जो डिपार्टमेंट है उनकी सीट आपको मिलेगी। और counslling प्रोसेस कब तक स्टार्ट होगा इसकी सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आप चैनल पे यदि आप पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ ही साथ आप जो है बेल आइकन दबा लीजिए। अब हम बात करते हैं कि आंसर की आपका कब तक रिलीज होगा। आंसर की रिलीज होने की डेट की हम बात करें तो एग्जाम के वन वीक के बाद, मतलब सितंबर के लास्ट वीक तक आपका जो है ICAR UG 2022 का आंसर की रिलीज हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपका फाइनल आंसर की आ जाएगा। जैसे आप चैलेंज करोगे तो उसमें सात आठ दिन का या एक वीक का आपको टाइम दिया जाएगा, चैलेंज कर सकते हो। चैलेंज का चार्जिंग रहेगा दो सौ रुपये पर क्वेश्चन। उसके बाद में आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा जो कि परसेंटेज परसेंटाइल के फॉर्म में आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा जो कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया के द्वारा। अब हम बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया होती क्या है। नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया ये होती है कि जो भी शिफ्ट में आप एग्जाम दे रहे हो, ठीक है, टोटल स्टूडेंट जिनने एग्जाम दिया, मान लीजिए कि 13, 14, 15 ये मॉर्निंग शिफ्ट की हम बात करें, 13 को पेपर हार्ड आया तो जो टॉपर है यदि पेपर हार्ड रहेगा तो टॉपर के मार्क्स भी कम रहेंगे। मान लीजिए किसी के 90 परसेंटेज ही आए तो उसी को टॉपर को ही 90 परसेंट को ही 100 परसेंटाइल मान लिया जाएगा, ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि जो टॉपर आपका जितने रैंक पे है, जितने स्कोर पे है, उसी को फर्स्ट रैंक दी जाएगी और वही आपका टोटल स्कोर होगा, ठीक है। तो उसी की बेसिस में आपका जो है रैंक एक जो है डिसाइड की जाती है। यदि ये अच्छे से समझ में नहीं आता नॉर्मलाइजेशन तो अलग से हम वीडियो बना देंगे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया होती क्या है, तो इसमें हम एक डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दे देंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, कोई भी कंफ्यूजन आपके नहीं रहना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपका फाइनल आंसर की कब रिलीज होगा। उसके बाद जैसे आप क्वेश्चन जो है यदि ऑब्जेक्शन दोगे तो आपका फाइनल आंसर की आ जाएगा। उसके बाद आपका रिज़ल्ट है पंद्रह अक्टूबर तक आपका जो है जो रिज़ल्ट है वो जारी हो सकता है। तो आपको वन वीक टू वीक आपको वेट करना होगा। उसके बाद में आपका रैंक डिसाइड कर दिया जाएगा। रैंक रैंक जो है वो आपका अक्टूबर के लास्ट वीक तक जो है आ जाएगा। उसके बाद फिर आपके दस पंद्रह टू वीक के बाद आपका काउंसलिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी प्रोसेस है वो आपको विद एंड टू मंथ में आपका सारा प्रोसेस हो जाएगा यदि एनटीए अच्छे से काम करता है, क्योंकि लास्ट ईयर जेई की कुछ काउंसलिंग की वजह से या रिज़ल्ट की वजह से आपका ICAR UG बाईस का रिज़ल्ट है, इक्कीस का रिज़ल्ट है, बहुत थोड़ा थोड़ा बहुत लेट हुआ था, लेकिन आई होप कि इस बार ऐसा नहीं होगा। और अभी आगे जो अपडेट रहेंगी, चाहे वो आईसीआर की काउंसलिंग के बारे में हो, चाहे वो आईसीआर की कॉलेजेस के बारे में हो, सभी कोर्सेज के हम स्कोप बता देंगे आपको। जो जो आईसीआर का कोर्सेज होता है, जैसे कि हम बात करें BSc agriculture, horticulture, fisheries, forestry and उसके बाद में बायोटेक्नोलॉजी और बीटेक के जितने कोर्सेज हैं, कम्युनिटी साइंस, जितना भी ICAR UG का कोर्सेस है उसका सबका हम स्कोर बता देंगे और कितना रैंक पे आपको जो है वो सीट मिल पाएगा, सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। बस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए, साथ ही साथ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें, वहाँ पे बहुत से स्टूडेंट हैं तो उनसे भी आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट हो तो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं, और किसी स्टूडेंट्स को पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहिए, ठीक है, तो वो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले और वहाँ पर्सनल मैसेज आप कर सकते हो। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यदि कोई कुछ समझ में नहीं आए तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। थैंक यू डियर्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.